जिले का सतीश चंद्र महाविद्यालय वही विद्यालय है, कभी 1970 के पहले बात करें, पूर्व प्रधानमंत्री चंद्रशेखर उस समय उसी विद्यालय से कॉलेज लाइफ में, करीब कॉलेज के दौर में पहला जब छात्र संसद था उस समय वो प्रधानमंत्री के पद के लिए चुनाव लड़े और चुनाव जीते। उसके बाद वो वही चंद्रशेखर उसी एससी कॉलेज से निकलकर देश के सबसे बड़े पार्लियामेंट में पहुंचे। एक वक्त आया, एक दौर आया उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे के बीच, इक्यानवे के बीच में उन्हें देश का प्रधानमंत्री बनने का एक शुभ अवसर प्राप्त हुआ। बलिया के चंद्रशेखर देश के प्रधानमंत्री बने। खुशी का माहौल, खुशी की लहर उसी एससी कॉलेज में पूरे विश्व में चंद्रशेखर का नाम जब रोशन हुआ उस समय बलिया में चर्चा होने लगी कि वही धरती है, वही वो जगह है जहां से उसी विद्यालय से चंद्रशेखर निकलकर आज देश के पार्लियामेंट तक पहुंचे हैं और देश के प्रधानमंत्री बने हैं। उसके बाद उन्नीस सौ नवासी के आसपास क्षेत्रीय विधायक जो रसड़ा के विधायक हैं उमाशंकर सिंह, उसी विद्यालय से निकलकर यूपी के सबसे बड़े सदन में पहुंचे। उन्नीस सौ नवासी में वह छात्र संघ के महामंत्री बने। उसके बाद राजनीति में आए और बहुजन समाज पार्टी से 2012 में और 2017 में वह विधायक बने। फिर एक अवसर मिला उस विद्यालय को। उसी विद्यालय से निकले छात्र आनंद स्वरूप शुक्ल, जो भारतीय जनता पार्टी के राजनीति में बेहतर प्रदर्शन करके आज उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री हैं। उन्नीस सौ संतानवे के आसपास वह छात्र संघ एससी कॉलेज के अध्यक्ष बने। उसके बाद भाग्य चमका, किस्मत चमकी और बलिया से निकलकर, उस कॉलेज से निकलकर यूपी के सबसे बड़े सदन में योगी के मंत्रिमंडल में जाके पहुंचे आनंद स्वरूप शुक्ला। इस समय राजनीतिक सुर्खियों में छाए हुए हैं, जहां एक तरफ चंद्रशेखर का नाम आता है, दूसरे तरफ उमाशंकर सिंह और तीसरे तरफ आनंद स्वरूप शुक्ला। वही एससी कॉलेज से निकलकर लखनऊ की खास तौर पर राजधानी में उत्तर प्रदेश सरकार में मंत्री हैं, कोई विधायक हैं, कोई देश का प्रधानमंत्री बना। आज उस विद्यालय में पढ़ने वाले बच्चे अपने आप को गौरवशाली समझते हैं कि हम उस विद्यालय से हैं जिस विद्यालय ने, जिस विद्यालय से निकले छात्र कोई देश के पार्लियामेंट में पहुंचा, कोई उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े सदन में पहुंचा। उन चेहरों का नाम मैंने आपको बताया। अब तक की खबरों में बस इतना ही।